सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube channel education for CBSE को और बेल आइकन को दबाइए ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। तो आ गए हैं आप। तो प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं class 8 का चैप्टर नंबर 9, जिसका नाम है ek khiladi ki kuch yade. तो ये जो प्यारे बच्चों पूरा चैप्टर है, इसमें हमें बताया जाता है एक हॉकी प्लेयर रहते हैं, उनकी कुछ यादों के बारे में बताया जाता है। और यहाँ पे वे हमें ये बताते हैं, हॉकी प्लेयर हमें ये बताते हैं प्यारे बच्चों कि किस तरह इंडिया का जो राष्ट्रीय खेल है, यानी जो राष्ट्रीय खेल हॉकी है, इसकी अब अहमियत धीमे धीमे ख़त्म हो रही है। यानी कि पहले इंडिया के लोग हॉकी बहुत अच्छा खेलते थे, मतलब कि लगभग मतलब दुनिया में सबसे आगे थे इंडिया वाले हॉकी में। पर अब जो दूसरे खेल आए हैं जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, ये सब बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं ना, और बैडमिंटन, और इन सभी खेलों में इंडिया वाले बहुत ही नीचे हैं, मतलब कि सबसे आगे नहीं है। तो वही ये कहते हैं कि जो जो खेल अब हम लोग खेल रहे हैं वो वो हमारे लिए मतलब कि उसमें हम कितने पीछे हैं। ठीक है, समझ में आ रहा है। तो चलिए इसे देखते हैं। तो इसमें जो 60 साल के ये रहते हैं, तो ये हमें ये बताते हैं कि ये जब बचपन में ही क्या थे, बैडमिंटन के चैम्पियन थे। पर उसके बाद क्या होता है, ये हॉकी ग्राउंड में, आ, हाँ ये देखिए स्कूल ग्राउंड में एक दिन ध्यानचंद को हॉकी खेलते इन्होंने जब देखा, तो इसके बाद इनका भी मन कहा हाँ चलो मैं भी हॉकी खेलता हूँ। और इसके बाद ये जो थे प्यारे बच्चों, ये हॉकी में इनका बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट आया। ये कहे वाह ये तो बहुत अच्छा खेल है। फिर उसमें पूरा अपना जी जान लगा दिए और किसी तरह से 1948 में पहुँचे। उस समय हमारे देश का पार्टीशन हो रहा था, मतलब, मतलब कि इंडिया अलग हो रहा था, पाकिस्तान अलग हो रहा था। तो उसके बाद इन सभी परेशानियों की वजह से इनका ध्यान जो था वो दो तरफ था, मतलब कि खेल की तरफ तो उतना अच्छे से कंसंट्रेट नहीं हो पाते थे। क्यों? क्योंकि इन्हें डर लगता था कि अब अ-, अगर हमारा देश मतलब कि पार्टीशन पर नहीं होता है कि अभी मान लीजिए आप कोई काम कर रहे हैं, मान लीजिए आप पढ़ रहे हैं और इधर इतनी गाड़ी जा रही, इतनी गाड़ी जा रही, तो क्या आप अच्छे से पढ़ पाएंगे? नहीं पढ़ पाएंगे, जाहिर सी बात है। अब मान लीजिए यहाँ आप पढ़ रहे हैं, यहाँ पर कुछ बच्चे खेल रहे हैं बगल में, तो शायद ही आप पढ़ पाएँ, ठीक है, तो बहुत रेयर केस में ही आप पढ़ सकेंगे। तो उसी प्रकार से ही इनका ध्यान जो था प्यारे बच्चों वो खेल में नहीं लगता था, तो इसी वजह से इनका ध्यान क्या था, गुमराह था। लेकिन फिर भी 1948 में जब ओलंपिक हुआ तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से अपने टीम को जिता दिए, यानी कि अब इनकी टीम कौन सी थी, इंडिया थी, तो इंडिया को ये जिता दिए। और जब ये इंडिया को जिताए तो उस समय इन्होंने इंग्लैंड को 4-0 से हराया था। अब सोचिए, इंग्लैंड जो कि हमारे ऊपर राज की थी और इंग्लैंड की सरकार को हमने भगा दिया, फिर उसे 4-0 से हरा दिया, तो ये कितनी बड़ी बात होती है। तो हमें गर्व होना चाहिए कि हम भारतीय हैं। ठीक है प्यारे बच्चों, यहाँ तक समझ में आया। और वहाँ पे वहाँ की क्वीन भी थी, कहाँ की, इंग्लैंड के। तो मुझे उम्मीद आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। इसके बाद ये जो थे, ये अपने यहाँ पे ये बताते हैं कि सारे दुख दर्द भूल गए थे आज़ाद भारत ने।
पहली बार दुनिया को दिखाया था कि वह क्या क्या कर सकता है, यानी कि जो इंडिया है उसमें बहुत पावर है, इंडिया बहुत कुछ कर सकता है। लेकिन इस समय क्या होता है कि इस समय जो खेल के प्रारूप हैं वो अब चेंज होते जा रहे हैं। मतलब कि पहले का जो खेल था वो अब इंडिया में चेंज होने लगा। अब क्रिकेट बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है, फुटबॉल बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है। तो एक तरह से हमारा जो राष्ट्रीय खेल हॉकी है उसकी अहमियत गिर रही है। अभी यहाँ पे ये कहना चाहते हैं पॉपुलर हो रहा है, ठीक है, पॉपुलर होना अच्छी बात है, पर इंडिया में अब जो नए नए खेल खेले जा रहे हैं लोग उसमें सबसे आगे नहीं हैं, लोग उसमें सबसे आगे नहीं है। मतलब पहले तो हॉकी के चैम्पियन हुआ करते थे, हॉकी में ओलंपिक जीतते थे, पर अब इंडिया के लोग उतने ज़्यादा चैम्पियन नहीं है क्रिकेट और फुटबॉल में। फ़िलहाल अभी लोग प्रगति तो कर, कर रहे हैं कि हम लोग आगे बढ़ें, पर ये ऐसा कहना चाहते हैं कौन, हॉकी प्लेयर जो है, ठीक। तो ये है ये खिलाड़ी के मुंह से निकली गई बात। मुझे उम्मीद है आप लोग समझ में आया होगा। यदि आया है प्यारे बच्चों तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल ही फ्री है, इसमें आपका कोई भी कॉस्ट लगने वाला नहीं है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद अब तक आप लोग कर लिए होंगे, यदि नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए। सो थैंक यू, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं अगले वीडियो में।